Welcome back to my YouTube channel guys. आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे उत्तर प्रदेश के अंदर आने वाले जनसंख्या नियंत्रण कानून की। उत्तर प्रदेश में जनसंख्या नियंत्रण कानून को लेकर योगी सरकार ने फार्मूला तैयार कर लिया है, जिसके तहत जिनके पास दो बच्चों से अधिक बच्चे होंगे वे ना तो सरकारी नौकरी के लिए योग्य होंगे और ना ही कभी चुनाव लड़ पाएँगे। दरअसल उत्तर प्रदेश की राज्य विधि आयोग ने सिफारिश की है कि एक बच्चे की नीति अपनाने वाले माता पिता को कई सुविधाएँ दी जाएँगी। वहीं दो बच्चों से अधिक के माता पिता को सरकारी नौकरियों से वंचित रखा जाए। इतना ही नहीं, उन्हें स्थानीय निकाय चुनाव लड़ने से भी रोकने तथा अन्य कई तरह के प्रतिबंध लगाने की प्रस्ताव रखा गया है। दरअसल उत्तर प्रदेश राज्य विधि आयोग ने जनसंख्या नियंत्रण कानून के तैयार मसौदे में कुछ इस तरह के प्रस्ताव रखे हैं। आयोग ने इस मसौदे पर लोगों से आपत्तियाँ व सुझाव भी मांगे हैं, जो 19 तारीख तक आयोग को ईमेल स्टेट लॉ कमीशन 2018 at the rate Gmail dot com या फिर डाक के जरिए भेजे जा सकते हैं। अगर योगी सरकार इस फार्मूले को हरी झंडी देती है तो फिर यूपी में जनसंख्या नियंत्रण की दिशा में बड़ा कदम माना जाएगा। राज्य विधि आयोग के अध्यक्ष न्यायमूर्ति ए एन मित्तल के मार्गदर्शन में यह मसौदा तैयार किया गया है। आपत्तियों एवं सुझावों का अध्ययन करने के बाद संशोधित मसौदा तैयार करके राज्य सरकार को सौंपा जाएगा। देश के अन्य राज्यों में लागू कानूनों का अध्ययन करने के बाद यह मसौदा तैयार किया गया है। इसे उत्तर प्रदेश जनसंख्या नियंत्रण स्थिरीकरण एवं कल्याण एक्ट 2021 के नाम से जाना जाएगा और यह 21 वर्ष से अधिक के युवकों तथा 18 से अधिक उम्र की युवतियों पर लागू होगा। यह मसौदा आयोग की website U P S L C dot U P S D C dot government dot in पर अपलोड किया गया है। देखते हैं एक बच्चा होने के क्या फ़ायदे हैं। One child policy यानी एक बच्चा पॉलिसी स्वीकार करने वाले बीपीएल श्रेणी के माता-पिता को विशेष तौर पर प्रोत्साहन प्रोत्साहित करने का प्रस्ताव है। इसके तहत जो माता-पिता पहला बच्चा होने के बाद ऑपरेशन करा लेंगे उन्हें कई तरीके की सुविधाएँ दी जाएँगी। पहला बालक होने पर अस्सी हज़ार रुपये और बालिका होने पर एक लाख रुपये विशेष प्रोत्साहन राशि दी जाएगी। ऐसे माता-पिता की पुत्री उच्च शिक्षा तथा निःशुल्क पढ़ाई कर सकेगी, जबकि पुत्र को 20 वर्ष तक निःशुल्क शिक्षा मिलेगी। इसके अलावा उन्हें निःशुल्क चिकित्सा सुविधा और सरकारी नौकरी होने की स्थिति में सेवाकाल में दो इंक्रीमेंट दिए जाएँगे। दो से अधिक बच्चे पैदा होने में क्या नुकसान होगा? आयोग ने दो से अधिक और दो से ज़्यादा बच्चों के माता-पिता को कई तरह की सुविधाओं से वंचित करने का प्रस्ताव रखा है। इसमें उन्हें स्थानीय निकायों का चुनाव लड़ने से रोकने, सरकार से मिलने वाली सब्सिडी बंद किए जाने, सरकारी नौकरी के लिए आवेदन करने पर रोक लगाने तथा सरकारी नौकरी कर रहे लोगों को प्रोन्नति से वंचित करने का प्रस्ताव रखा है। ये सभी प्रस्ताव जनसंख्या वृद्धि पर नियंत्रण करके नागरिकों को बेहतर सुविधाएँ मुहैया कराने के उद्देश्य से तैयार किया गया है। आयोग के जनसंख्या नियंत्रण से संबंधित पाठ्यक्रम स्कूलों में पढ़ाए जाने का भी सुझाव रखा है।